Hello everyone, welcome back to our channel science Deewane. तो जैसा कि आप सभी को स्क्रीन में दिखाई दे रहा होगा कि आज से हम क्या कर रहे हैं, अपना जो केमिस्ट्री है, ट्वेल्थ की केमिस्ट्री है, उसका जो पार्ट वन है हमारे पास में, उसकी जो फर्स्ट यूनिट है, आज से हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी तक हमारे पास क्या था एनसीईआरटी में, जो पार्ट जो पार्ट वन की यूनिट फर्स्ट थी आपके पास में, वो क्या थी, सॉलिड स्टेट, ठोस अवस्था। लेकिन जब एनसीईआरटी में कुछ अपडेट आए, अपडेट मैंने बता दिया था आपको कि 16 यूनिट से आपके पास में अब कितनी यूनिट बच गई, 10 यूनिट बच गई। तो अब आपके पास में जो फर्स्ट यूनिट है वो क्या हो जाएगा, सॉल्यूशन, विलयन। अब हम समझते हैं विलयन किसे कहते हैं, विलयन क्या होता है। तो आपको पूरे चैप्टर में क्या पढ़ना है, विलयन के बारे में पढ़ना है। देखते हैं विलयन। तो जो विलयन होता है वो क्या होता है, विलय प्लस विलायक की मात्रा। लाइक जैसे मैंने बोला कि चीनी और हम पानी ले लेते हैं, तो मैंने एक ग्लास लिया, तो उसमें मैंने क्या रखा कि इतना इतना तो क्या रख दिया आपका, पानी रख दिया, ठीक है। और उसमें मैंने दो चम्मच चीनी मिला दी, चीनी मिला दी मैंने। अब ये तो क्या हो जाएगा, हम इसे अगर आधा घंटा या दस मिनट छोड़ देते हैं तो वो घुल जाएगी। अब यहाँ पे बात करें अगर चीनी और पानी की, तो ये दोनों हैं क्या? तो बात करें अगर हम नॉर्मल शब्दों में, तो जो हमारा विलेय है, विलेय क्या होता है हमारा, जो क्या है, घुल रहा है, ठीक है, जो क्या है, घुलनशील है, ठीक है। विलेय क्या हो जाएगा हमारा, घुलनशील। और जो हमारा विलय है, विलायक है, जो क्या है हमारा विलायक, वो वो क्या हो जाएगा आपका, वो हो जाएगा आपका जो क्या कर रहा है, उसको घोल रहा है। क्या है विलय, क्या है, चीनी, चीनी क्या है, घुल रही है उसमें, और पानी क्या कर रहा है, उसको घुला रहा है ना। अगर हम नॉर्मली बात करें कि किसी विलयन में, क्या बोला मैंने, विलय क्या हो जाएगा कि किसी विलयन में अगर हमारे पास क्या है, विलायक है, तो उसकी मात्रा क्या होगी, अधिक होगी। मतलब अगर हम सीधे डेफिनेशन में जाएं तो वैसे तो डेफिनेशन बोर्ड में आएगी नहीं आपकी, चलो अगर आ भी गई एक दो नंबर में तो लिख लेना आप, क्या लिखोगे आप कि किसी विलयन में पदार्थ की जो मात्रा अधिक होगी वो क्या कहलाती है, विलायक कहलाती है। और अगर जो मात्रा कम होगी वो क्या कहलाएगी, विलेय कहलाएगी। बात करें अगर हम यहाँ पे मिश्रण की, क्या बोला मैंने कि विलयन क्या होता है, विलयन है होता है आपका विलेय प्लस विलायक, ठीक है, विलेय प्लस विलायक। अब अगर हम बात करें मिश्रण की, इसके विलयन में मिश्रण की, तो क्या ये इक्वल हो सकता है, अलग अलग भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। जैसे मैंने बोला आपके घरों में नमकीन होती है, ठीक है, तो उसमें मूंगफली भी है, ठीक है, कुछ अलग थोड़ा मिक्स मूंगफली के, वो नमकीन की बात कर रही हूँ मैं, तो सारा मिक्स होता है। अगर मैंने थोड़ा सा निकाला तो उसमें मूंगफली आ गई, दूसरा वाला निकाला तो उसमें काजू आ गया, दोनों इक्वल तो नहीं है ना।
और अगर मैंने क्या करा, चीनी और पानी का घोल बनाया, चीनी और पानी का, तो अगर मैंने दोनों को इक्वल इक्वल करा तो दोनों की जो वहां पे मात्रा होगी वो क्या हो जाएगी, इक्वल ही आएगी, ठीक है। अगर हम बात करें, अच्छा अगर हम एक चीज बात करते हैं हम शराब की, अल्कोहल, क्या होता है अल्कोहल का formula C two H five O H, ठीक है, तो C two H five O H. तो अगर हम एक शराबी <laughs> लाइक मतलब कोई है शराबी है, ठीक है, शराब पीता है, नॉर्मल सी बात है, तो वो क्या है, वो अगर उसने क्या करा कि एक ग्लास लिया, ठीक है, उसमें उसने अल्कोहल मिलाया, ठीक है, अल्कोहल मिलाया, फिर उसने क्या मिलाया, उसमें आइस मिला दिया, फिर पानी मिला दिया। आइस और क्या होता है, आइस क्या है, पानी का ही क्या है, ठोस रूप है, ठीक है, तो उसने मिला दिया। अगर हम इसको क्या करते हैं कि हम निश्चित, जैसे हमारा पानी होता है एच टू ओ होता है, तो एच टू ओ को हमारा निश्चित अनुपात होता है। एच टू ओ क्या है हमारा, यौगिक है। यौगिक क्या होता है कि जो विलेय और विलायक की मात्रा जिसमें निश्चित होती है वो क्या होता है आपका यौगिक होता है। इसमें क्या होती है हमारी वन रेशियो एट का क्या होता है, निश्चित अनुपात होता है। अगर हम बात करें, अगर हम अल्कोहल को भी निश्चित मात्रा में रखते हैं, तो अगर मैंने बोला किसी शराबी को कि भाई आपको निश्चित अनुपात में इसको बनाना है, पहले तो वो क्या कर लेगा, होश में रहेगा तो वो बना देगा, थोड़ी देर बाद उसको नशा हो जाएगा तो कैसे बनाएगा वो, फिर तो कहाँ हो जाएगा, भगवान को ही क्या बोल सकते हैं ना उसके लिए तो, क्योंकि उसने अगर अनिश्चित अनुपात में ही क्या मिला दिया, अपनी ड्रिंक बना दी, तो क्या हो जाएगा फिर तो क्या ही बोल सकते हो, पी भी नहीं पाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा C two H five O H है, ये क्या होता है, ये विलयन होता है। विलयन मतलब इसमें क्या होता है, निश्चित अनुपात नहीं होता है। अगर आपके पास आएगा मिश्रण और यौगिक में डिफरेंस भी आ जाता है, तो ये तो, ये तो छोटी सी नॉलेज है, आपको पता होना चाहिए कि यौगिक क्या होता है, निश्चित अनुपात होता है, और जो आपका मिश्रण होता है वो अनिश्चित अनुपात होता है। बात करें अगर हम मिश्रण की, तो मिश्रण आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है आपका समांग मिश्रण, एक होता है आपका विषमांग मिश्रण। समांग मिश्रण में क्या होता है कि मैंने जब अभी आपको क्या एक उदाहरण दिया चीनी और पानी का, ठीक है, चीनी और पानी का मैंने आपको क्या दे दिया, उदाहरण दे दिया। तो चीनी और पानी क्या हो जाएगा आपका, समांग मिश्रण हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये, समांग मिश्रण। अगर मैं बात करूं कि मैं इसमें क्या कर देती हूँ, चीनी और पानी में मैं नमक भी मिला देती हूँ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, ये विषमांग हो जाएगा। क्या, क्यों होगा, नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, क्योंकि चीनी भी घुल जाती है और नमक भी घुल जाता है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा हमारा समांग मिश्रण। अगर अब ये भी समांग मिश्रण है और ये भी समांग मिश्रण है, डिफरेंस क्या है दोनों में, तो डिफरेंस क्या हो जाएगा दोनों में कि जो आपका समांग मिश्रण हो जाएगा। अगर इसमें दो मिश्रण है, दो मिश्रण लाइक मतलब जैसे कि दो, अगर मैंने क्या बोला चीनी और नमक, तो क्या हो रहा है, दो अलग अलग इसमें क्या है पदार्थ है ना आपके पास में, तो ये हो जाएगा आपका द्विलिंगी, द्विलिंगी विलयन। अगर उसमें तीन होगा तो होगा त्रिलंग, त्रिलिंगी विलयन। आई बात समझ में? तो ये आपके विलयन के प्रकार हैं। बात करें अगर हम विषमांग मिश्रण की, तो मैंने एक गिलास लिया, ठीक है, एक गिलास लिया मैंने, उसमें मैंने चीनी डाला, पानी तो उसमें पहले से ही था, ठीक है, नमक भी डाल दिया। और उसके बाद मैंने क्या करा, थोड़ा सा मैं चलो ऐसे घूमते घूमते हम कहाँ चले गए, नदी के किनारे। और वहां से मेरे को वो बालू दिखाई दी, उसमें चमचमाती बिल्कुल बहुत प्यारा लग रहा था। मैंने कहा चलो इसको ले जा, ले जाती हूँ मैं घर पे, देखती हूँ इसका क्या कर सकते हैं हम। तो मैंने क्या करा, मैंने जो घोल था उसमें मैंने डाल दिया, ठीक है, डाल तो दिया मैंने उसमें बालू, लेकिन वो समांग मिश्रण होगा क्या, घुलेगा नहीं घुलेगा, तो वो क्या हो जाएगा हमारा विषमांग मिश्रण, ठीक है। विषमांग मिश्रण कैसे हुआ हमें कैसे पता चला, तो मैंने क्या करा, दो ग्लास लिए, तो आज दोनों में मैंने इक्वल इक्वल पानी रखा, तो वो ज़्यादा मात्रा में बालू एक दूसरे ग्लास में रह गया और कम मात्रा में दूसरे में। इक्वल तो अगर हम इक्वल करना चाहें तभी जाके वो इक्वल होगा, लेकिन वैसे अगर नॉर्मली हम उसको डालते हैं दोनों को, अगर हम इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं तो वो इक्वल नहीं होगा, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, विषमांग मिश्रण। या फिर हम क्या बोल सकते हैं कि विषमांग मिश्रण हमारा क्या है, जो क्या कर रहा है, पानी में नहीं घुल रहा है, वो क्या हो जाएगा हमारा विषमांग। अब समांग मिश्रण की बात करें, इसी पानी को मैंने तीन ग्लास में अगर हम इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं तो उसका जो तीनों का स्वाद होगा वो एक जैसा होगा, ठीक है। कई बार हम क्या करते हैं, अगर किसी का बीपी कम या ज्यादा है तो बीपी को बैलेंस करने के लिए हम क्या मिलाते हैं, चीनी और नमक का घोल। आपने बहुत बार सुना होगा, जैसे अगर किसी का बीपी लो हो गया, ठीक है, या ज्यादा हो गया, तो उसको बैलेंस करने के लिए अब कोई बड़े बुजुर्ग मतलब कोई भी बोल देता है जिसको पता होगा, तो वो बोलता है इसमें ची, इसको चीनी और पानी का घोल दो ताकि क्या हो जाएगा, इसका बीपी बैलेंस हो जाएगा। आई बात समझ में? समांग मिश्रण क्या होता है, जो क्या होता है इसमें समान मात्रा में आपके क्या होते हैं, मिश्रण होता है, या विलयन जो विलय और विलायक की मात्रा होती है वो समान होती है। बात करें यौगिक की, इसमें क्या होता है, निश्चित अनुपात होता है, ठीक है। जैसे हमारा पानी, अल्कोहल, अल्कोहल क्या हो जाएगा, विलयन हो जाएगा, क्योंकि इसमें निश्चित अनुपात नहीं होता है, लेकिन थोड़ा बहुत तो इसमें भी नियम वगैरह होते हैं, ठीक है। वो तो जो शराबी होगा उसको ही पता होगा, खैर मुझे भी नहीं पता क्या होता है। आई आगे देखते हैं। अब हम कुछ टर्मिनोलॉजी देख लेते हैं कि जिसको हम क्या बोलते हैं, शब्दावली। अब आपने जब यूनिट स्टार्ट करनी है तो इसमें आपके पास में प्रावस्था आएगी। अभी मैंने विलयन, विलय और विलायक तो समझा दिया आपको, समांग मिश्रण भी समझा दिया, इसमें सांद्रता आएगी। अब बोलोगे ये होता क्या है, अब हम इस, इसीलिए मैं आपको क्या समझा रही हूँ, टर्मिनोलॉजी समझा रही हूँ, शब्दावली।
सबसे पहले समांग मिश्रण, जिसको हम क्या बोलते हैं, होमोजीनियस, ठीक है, होमोजीनियस सॉल्यूशन, समांग विलयन, होमोजीनियस सॉल्यूशन, ठीक है। बात करें मिश्रण में उपस्थित सभी घटकों का एक रूप, जैसे मैंने आपको एग्जांपल में क्या दिया, चीनी नमक पानी का घोल या चीनी का घोल, या अब आप गर्मियों आने वाली है तो गर्मियों में क्या करते हैं आप, शरबत बनाते हैं, ठीक है, तो वो क्या हो जाता है आपका समांग मिश्रण हो जाता है, ठीक है। बात करें अगर हम प्रावस्था, अब प्रावस्था क्या होती है, ठीक है, जिसको हम फेस भी बोलते हैं इंग्लिश में, तो मिश्रण में घटकों की पृथक्कारी सीमा। अब ये तो समझ में आ नहीं रहा है ये क्या होता है, ठीक है। अब अवस्था तो आपने सुनी होगी, पदार्थ की अवस्था कितने प्रकार की होती है, पांच प्रकार की। कौन कौन से, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन। ये क्या होती है, अवस्था। तो अवस्था का अपोजिट क्या हो जाता है, प्रावस्था। आई बात समझ में? प्रावस्था देख लेते हैं। जैसे मैंने बोला था कि किसका घोल बना रहे थे हम अभी तक, चीनी और पानी का घोल बना रहे थे। तो जो चीनी की प्रावस्था है वो क्या है, द्रव। जो मैंने बताया था आपको, जो चीनी है वो क्या है, सॉरी चीनी क्या है आपका, ठोस है, और जो पानी है वो क्या है आपका, वो द्रव है। तो इसका मतलब क्या है कि जो पानी है वो क्या है, उसकी जो पानी की प्रावस्था है वो क्या है, द्रव, और जो चीनी की प्रावस्था है वो क्या है, ठोस। आई बात समझ में, प्रावस्था क्या होती है। आगे देख लेते हैं। आगे आगे हमारे पास विलयन, विलयन आपको समझ में आ गया है, विलय प्लस विलायक, ठीक है। तो विलय प्लस विलायक का समांग मिश्रण, समांग इक्वली मतलब दोनों ही क्या होने चाहिए, इक्वल इक्वल होने चाहिए, मतलब घुलने चाहिए वो। जब हम उनको क्या करें, अलग अलग डिवाइड करें तो वो तीनों ही या दो पार्ट में ही क्या आना चाहिए, इक्वल आना चाहिए। आगे देख लेते हैं। आगे हमारे पास विलयन की सांद्रता। तो विलयन की सांद्रता क्या होती है कि विलयन के एकांक मात्रक में उपस्थित विलेय की मात्रा। अगर हम इसमें विलायक नहीं आ रहा है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना बिल्कुल भी, विलेय अलग होता है, विलायक अलग होता है। तो विलयन की सांद्रता क्या हो जाती है, जिसमें क्या होती है कि विलयन के एकांक मात्रक में उपस्थित विलेय की मात्रा की किसी भी विलयन में अगर हम उसमें से जो एकांक मात्रक होगा उसका किसके विलेय की, वो क्या कहलाती है, विलयन की सांद्रता। आई बात समझ में? आगे देखते हैं। आगे है हमारे पास सांद्र विलयन, ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन, सॉरी ये हो गया ना विलयन की सांद्रता, तो सॉल्यूशन हो जाएगा। यहाँ पे सांद्र विलयन, सांद्रता अलग है और सांद्र विलयन अलग है। तो सांद्र विलयन क्या होता है कि विलय के सॉरी विलयन के विलेय की मात्रा तुलनात्मक रूप से अधिक होती है, जबकि क्या होती है विलायक से, ठीक है। मतलब सीधी सी बात है कि सांद्र विलयन क्या होगा, जिसमें क्या होगी, विलेय की मात्रा अधिक होगी और विलायक की मात्रा क्या होगी, कम होगी। आई बात समझ में? ये क्या हो जाता है आपका सांद्र विलयन। अब हम विलयन बना रहे हैं तो दोनों को जरूरी नहीं हम इक्वल रखें, किसी को विलेय को हम ज्यादा कर सकते हैं, विलायक को हम कम कर सकते हैं, तो उसको ही हम क्या बोलेंगे, सांद्र विलयन। किसी उसमें क्या होगा कि विलेय अलग, विलायक की मात्रा ज्यादा होगी और विलयन की सॉरी विलेय की मात्रा कम होगी। आई बात समझ में? आगे देखते हैं विलेय की मात्रा। विलेय की मात्रा क्या हो गया, सीधी सी बात है, विलेय प्लस विलायक, तो विलेय की मात्रा प्लस विलायक की मात्रा, ठीक है। अगर हम यहाँ से विलेय की मात्रा निकालते हैं तो विलेय की मात्रा क्या हो जाएगी हमारी, ये यहाँ पे प्लस में है, अगर हम इसको इक्वल टू के इधर भेजते हैं तो ये क्या आ जाएगा माइनस में, तब क्या होगा, विलयन की मात्रा माइनस विलायक की मात्रा इक्वल टू विलेय की मात्रा, या आप इसको क्या लिख सकते हैं, विलेय की मात्रा इक्वल टू विलयन की मात्रा माइनस विलायक की मात्रा, ठीक है। आई बात समझ में? विलायक की मात्रा क्या हो जाएगी, विलयन की मात्रा, यहाँ पे ये प्लस में तो इक्वल टू के इधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, विलेय की मात्रा। जैसे आप मैथ्स में देखते होंगे कि अगर आपके पास में है five plus five equals to ten, ठीक है, या फिर अगर आपके पास में यहाँ पे होगा x plus five equals to fifteen, तो अगर आपको x की मात्रा, अगर आपको x निकालना है तो x के लिए आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, तो फाइव को हम क्या करेंगे, फाइव को हम उधर भेज देंगे, तो क्या हो जाएगा ये x equals to fifteen minus five, तो x equals to क्या हो जाएगा टेन। तो अगर आपको विलयन की मात्रा दी रख, दे रखी होगी, विलय की मात्रा दी दे रखी होगी, अगर आपको विलायक की मात्रा पूछ रखी होगी तो आप इजीली निकाल लोगे। मतलब इन तीनों में से अगर किसी दो की मात्रा आपको दे रखी होगी तो आप तीसरे की आराम से निकाल लोगे, ठीक है। केवल आपको क्या करना है, उनको चेंज करना है, प्लस है तो माइनस में जाएगा, इक्वल्स टू के उधर, ठीक है। आई बात समझ में? आगे देख लेते हैं अब विलयन क्या होता है, ठीक है। विलय तथा विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयनों के वर्गीकरण को समझाइए। अब इसमें क्या दे रखा है आपको कि विलयन क्या होता है, अभी तो हमने पढ़ा ना विलय क्या होता है, सॉरी विलयन क्या होता है, विलय प्लस विलायक। अब इसमें उसकी भौतिक अवस्था भी दे रखी है, जो हम अभी क्या पढ़ रहे थे, प्रावस्था पढ़ ले पढ़ रहे थे, ठीक है। अब देख लेते हैं, ठीक है, क्या होता है विलयन, विलय तथा विलायक का वह समांग, समांग लिखना मत भूलना, समांग मिश्रण जिसकी सांद्रता को एक निश्चित सीमा तक हम क्या कर सकते हैं, परिवर्तित किया जा सकता है, क्या कहलाता है आपका, विलयन कहलाता है। अगर आप बाई चांस भूल भी गए कि विलयन क्या होता है तो आप क्या लिख सकते हो, विलय प्लस विलायक की मात्रा ही आपका, विलय प्लस विलायक का समांग मिश्रण क्या कहलाता है आपका, विलयन कहलाता है। आई बात समझ में? वैसे याद आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पे पढ़ाने का दो तरीका, पढ़ाने का किसी भी स्टूडेंट को पढ़ाने का दो तरीका होता है, या तो उसको रटा दो या उसको समझा दो। तीसरा क्या होता है, या उसको समझा के रटा दो। तो जो सबसे बेस्ट होता है वो होता है समझा के रटा दो, या फिर अच्छे से समझ लो, ताकि क्या हो, आज आपने पढ़ा है, कल अगर आपका बोर्ड एक साल बाद या कुछ ग्यारह बारह दस ग्यारह महीने बाद आपका बोर्ड होगा तो आप भूले नहीं, एक बार बस आपको रिवाइज करने, एक बार बस थोड़ी सी नजर पड़ जाए, आपको याद आ जाए कि विलयन क्या होता है। आई बात समझ में?
आगे देखते हैं, तो जो अच्छा विलय और विलायक की भौतिक अवस्था के आधार पे हमने इसको वर्गीकृत करा है, तो ये कितने प्रकार के होते हैं, ये होते हैं आपके नौ प्रकार के। देख लेते हैं हमारे कौन कौन से नौ प्रकार के होते हैं। एक चीज और ध्यान रखना कि अगर किसी भी विलयन में जो विलायक की मात्रा अधिक होगी, अगर विलायक आपका ठोस होगा तो विलयन भी क्या बनेगा, ठोस बनेगा, ठीक है। विलायक अगर द्रव होगा तो विलयन भी क्या बनेगा, द्रव होगा। अगर विलायक आपका क्या होगा, गैस होगा, तो विलयन भी आपका गैस होगा। आई बात समझ में? अब हम देख लेते हैं, अगर हमारे पास विलेय की भौतिक अवस्था क्या हो जाएगी, ठोस होगी, तो विलायक की भौतिक अवस्था आपके पास में, विलायक की भौतिक अवस्था भी ठोस हो जाएगी, ठीक है। तो क्या बनेगा, वो मिश्र धातु बनेगा, ठीक है। जैसे कांसा ले लो, आई बात समझ में कि अगर हमारे पास इक्वल इक्वल होगा तो विलयन भी हमारा क्या बनेगा, ठोस ही बनेगा। उदाहरण के लिए क्या आ जाएगा, मिश्र धातु। आगे देख लेते हैं विलेय की भौतिक अवस्था, ठीक है। विलेय की भौतिक अवस्था अवस्था अगर हमारी द्रव होगी और हम विलायक हम क्या ले रहे हैं, ठोस ही ले रहे हैं अभी, ठीक है। केवल हम विलेय को चेंज कर रहे हैं और उसके बाद हम विलायक को भी चेंज कर देंगे, ठीक है। पहले हमने क्या लिया, ठोस ठोस, तो क्या हो जाएगा, मिश्र धातु। आई बात समझ में? अगर हम विलेय द्रव लेते हैं और विलायक हम ठोस लेते हैं तो क्या हो जाएगा, जैम। जैम तो आपने खाया होगा, ब्रेड में लगा लगा के खूब खाया होगा। आई बात समझ में? अगर हमारा विलेय क्या होगा, गैस होगा, तो अगर विलाय सॉरी विलेय गैस होगा और विलायक आपका क्या होगा, ठोस होगा, तो क्या हो जाएगा उदाहरण में, हाइड्रोजन गैस प्लस प्लेटिनम धातु। आई बात समझ में? पीटी सिंबल, सिंबल तो आपको अच्छे से रट लिया होगा आपने, इलेवेंथ टेंथ में आपने अच्छे से पढ़ा होगा। कोई बात नहीं, अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो एक बार आप बिल्कुल बेसिक से आप स्टार्ट करें और एक बार आप सिंबल जरूर देख लें। आई बात समझ में? ठीक है। अब देख लेते हैं हम, अगर हमारी विलेय की भौतिक अवस्था ठोस में होगी और विलायक की किस में होगी, द्रव में। अभी तक हमारा विलायक क्या चल रहा था, ठोस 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 चल रहा था, अब द्रव में आ जाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, चीनी का जलीय विलयन। क्लियर हुई बात? अगर हमारी विलेय की अवस्था द्रव में होगी और ये भी इधर द्रव में होगा तो ये क्या हो जाएगा, अल्कोहल का जलीय विलयन। मैंने बताया था ना अल्कोहल में क्या मिलाते हैं हम, पानी मिलाते हैं या फिर आइस मिला लेते हैं। देख लेते हैं दूसरा, आ, ये हमारे पास अगर विलेय भौतिक अवस्था क्या होगी, गैस में होगी, तो ये क्या होगा, द्रव होगा, तो हमारे पास सॉफ्ट ड्रिंक जैसे कोल्ड ड्रिंक वगैरह हो गई आपकी, रेड बुल हो गई, ये तो आपको अच्छे से पता ही होगा। खैर कोका कोला हो गया, माजा हो गया, ये सब आपका क्या आ जाता है, सॉफ्ट ड्रिंक तो नहीं होती खैर वो, पर ड्रिंक में आ जाता है कि अगर गैस में, क्योंकि अगर कोका कोला में क्या मिलाते हैं, गैस मिलाते हैं विलेय में, और विलायक में आपके क्या मिलाते हैं, द्रव मिलाते हैं, तो आपकी कोका कोला बन जाती है, या फिर ड्यू हो गई, और क्या होता है वो नहीं होता, हार के आगे ही जीत है, डर सॉरी डर के आगे ही जीत है, तो वही आई बात समझ में। तो अब आपकी यहाँ पे विलेय की मात्रा क्या होगी, अगर विलय, विलय की भौतिक अवस्था अगर ठोस में होगी तो विलायक अगर गैस में होगा तो वो क्या हो जाएगा, धुआं हो जाएगा। मतलब जैसे आपने यहाँ पे ठोस क्या हो गई, लकड़ी हो गई, लकड़ी को आपने जलाया तो गैस बनेगी ना, तो वो क्या हो जाएगा, धुआं हो जाएगा। क्लियर हुई बात। अगर विलय की भौतिक अवस्था द्रव में होगी और यहाँ पे विलायक की भौतिक अवस्था गैस होगी तो झाग बन जाएगा, ठीक है। जैसे साबुन, ठीक है, साबुन क्या हो जाएगा, या फिर सर्फ ले लो, सर्फ एक्सल हो गया या फिर कोई सा भी सर्फ होगा, तो अगर वो, वो क्या होता है, हमका द्रव रूप में होता है, थोड़ा सा ठोस रूप में भी होता है, या इनू हो गया, तो उसको अगर हम गैस में मिलाते हैं वो क्या बन जाता है, झाग बन जाता है। बात करें अगर हम गैस और गैस की, तो वो क्या बन जाती है, आपकी हवा बन जाती है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड हो गई आपकी, ऑक्सीजन हो गई, नाइट्रोजन हो गई, या बहुत सारी आपकी जो गैस होती है वो गैस गैस का मिश्रण आपका क्या बन जाता है, हवा बन जाती है। इतनी बात हुई क्लियर। आगे देखते हैं अब विलयन की सांद्रता। अभी हमने थोड़ी देर टर्मिनोलॉजी में पढ़ा था ना विलयन की सांद्रता क्या होती है, अब हम यहाँ पे भी देख लेते हैं कि किसी विलयन के एकांक मात्रा या आयतन में उपस्थित विलेय की जो मात्रा होगी या उसका जो आयतन को उस विलयन की क्या कहते हैं, सांद्रता कहते हैं। पढ़ लिया, समझ में नहीं आया, कैसे आएगा, क्योंकि ये हमने रट्टा नहीं मारना, हमने इसको समझना है। कैसे समझेंगे, बार बार पढ़ पढ़ के नहीं समझना है, अच्छे से समझना है। तो क्या है कि कोई विलयन है अगर उसकी एकांक मात्रा या उसका जो आयतन है उस आयतन में जो उपस्थित जो विलय होगा, या विलायक की बात नहीं कर रहे हैं हम, किसकी बात कर रहे हैं, विलय, विलय की मात्रा ही क्या होगी, उस विलयन की सांद्रता होगी। फॉर्मूला देख लेते हैं कि विलयन की सांद्रता क्या हो जाएगी आपके पास में, विलय के भागों की संख्या, ठीक है, और विलयन के भागों की संख्या, मतलब जो विलय के भागों की संख्या होगी अपॉन में क्या आ जाएगा, विलयन के भागों की संख्या। एक चीज याद रखनी है, बाई चांस क्या कई बार क्या होता है हम डेफिनेशन भूल जाते हैं, अगर आपको फॉर्मूला याद है तो उससे आप क्या बना सकते हो, डेफिनेशन बना सकते हो। कैसे कि किसी पदार्थ में विलय के भागों की संख्या क्या होती है, उसके प्रति या उसके डिवाइड मतलब भाग, विलयन के भागों की कुल संख्या होती है। आई बात समझ में, ये क्या कहलाता है आपका, विलयन की सांद्रता कहलाती है। आगे देख लेते हैं, ठीक है। अब हम क्या है इसमें कि निम्न को समझाया, प्रत्येक के लिए सूत्र ज्ञात करना है आपने, ठीक है। आपने टेंथ क्लास में या इलेवेंथ टेंथ क्लास में आपने नॉर्मलता, शायद इलेवेंथ क्लास में आ, क्या पढ़ा होगा, नॉर्मलता पढ़ा होगा, मोलरता पढ़ा होगा, मोललता पढ़ा होगा, ठीक है। ये सब आपको अब क्या है, ये अब एक चीज कई बच्चे क्या बोलते हैं कि पीपीएम सांद्रता, मैम इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, इसको हम पीपीएम ही सांद्रता ही बोलते हैं। आई बात समझ में। सबसे पहले देख लेते हैं हम प्रतिशत सांद्रता। जनरली क्या होता है मैथ्स में या फिर किसी भी सब्जेक्ट में प्रतिशत, प्रतिशत से आप क्या याद रखते हैं, क्या याद रखते हैं कि इंटू हंड्रेड। आप बाय the way मतलब जैसे कि हम ले लेते हैं यहाँ पे कि किसी बच्चे की 500 में से कितने नंबर आ रखे हैं, उसके आ रखे हैं 400, ठीक है। अब हमने इसकी परसेंट निकालनी है, तो परसेंट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कर देंगे यहाँ पे 100 से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका कितना परसेंट आ जाएगा, इसमें आ जाएगा आपका 80% आ जाएगा। आई बात समझ में, ठीक है, क्लियर हुई बात। इसको एक बार देख लेते हैं। मैंने क्या बोला, 500 में से आपके अगर 400% आए नंबर आ रखे होंगे तो कितने नंबर आ रखे हैं, 400 अपॉन कितने में से, 500 में से इंटू 100, ठीक है। तो इससे ये कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल हो गया, 5 से यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा 20, तो 4 इंटू ट्वेंटी, तो उसकी परसेंट यहाँ पे 80 और यहाँ पे आप क्या लगाओगे परसेंट, ठीक है। किसी भी अगर हमारे पास कोई भी नंबर हो उसका अगर हमें परसेंट निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, 100 से मल्टीप्लाई, याद रखना, ठीक है। आगे देख लेते हैं। अच्छा, प्रतिशत सांद्रता कि किसी विलयन के 100, मैंने बोला ना अगर प्रतिशत निकालना है तो हम क्या करेंगे, 100, 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। किसी विलयन के 100 भागों में उपस्थित विलेय के, अभी तक हमारे पास क्या आ रहा था, विलेय ही आ रहा है, ठीक है। विलायक से कंफ्यूज मत होना, बहुत से बच्चे विलायक की जगह विलेय लिख देते हैं। तो किसी विलयन के 100 भागों में उपस्थित विलेय के भागों की संख्या को क्या कहते हैं, उस विलयन की प्रतिशत सांद्रता कहते हैं। आई बात समझ में। प्रतिशत सांद्रता को हम निम्न प्रकार से क्या कर सकते हैं, व्यक्त कर सकते हैं कि द्रव्यमान प्रतिशत सांद्रता क्या हो जाएगी, द्रव्यमान क्या याद आता है, भार, तो विलेय, विलेय का भार किसमें आएगा, ग्राम में आएगा, और विलयन का भार ग्राम में, और इंटू आपका क्या आ जाएगा, 100 आ जाएगा। आई बात समझ में। आगे देख लेते हैं आयतन, जहां जहां पे आपका द्रव्यमान होगा, भार होगा, वहां वहां पे आपको आयतन लिखना है, ठीक है। द्रव्यमान ग्राम में क्या हो जाएगा, एक केजी इक्वल्स टू क्या होता है आपका 1000 ग्राम होता है ना। इसी तरीके से एक जो लीटर होता है वो क्या होता है, 1000 मिलीलीटर के बराबर होता है। तो जहां जहां पे आप क्या लिखोगे, द्रव्यमान लिखोगे, वहां वहां पे आपने क्या लिख देना है, आयतन। तो आयतन प्रतिशत सांद्रता क्या हो जाएगी, विलेय का भार था ऊपर, तो यहाँ पे विलेय का आयतन। आई बात समझ में। भार की जगह आपने क्या लिखना है, आयतन अपॉन विलयन का आयतन। अभी मैंने बताया ग्राम में, ठीक है, ग्राम में था। अगर हमें इसको क्या करना है, अगर हम इसको लीटर में लिखेंगे तो आपको अगर क्या करना होगा, मैंने अभी बताया आपको कि एक लीटर इक्वल्स टू क्या होता है, एक हजार एम एल, ठीक है। अगर आपको यहाँ पे लीटर में दिया होगा तो आप हजार से क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे। अगर मिलीलीटर में दिया होगा तो डिवाइड करोगे। आई बात समझ में, लीटर में कन्वर्ट करने के लिए। आगे देखते हैं, आगे है हमारे पास, अब हम हमने अलग अलग पढ़ा था ना, द्रव्यमान का अलग पढ़ा था, द्रव्यमान प्रतिशत सांद्रता क्या पढ़ा था कि विलेय का भार अपॉन विलयन का भार और इंटू हंड्रेड। और दूसरा आयतन में क्या पढ़ा था, आयतन क्या होता है कि क्या करना है, भार की जगह आयतन लिख दो, तो आयतन प्रतिशत सांद्रता इक्वल टू क्या हो जाएगी, विलेय का आयतन अपॉन विलयन का आयतन इंटू क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे हंड्रेड। आई बात समझ में। अब हम दोनों को कंबाइन करते हैं, कंबाइन, कंबाइन करने के बाद क्या होगा, भार आयतन प्रतिशत सांद्रता, तो विलेय का भार ग्राम अपॉन विलयन का आयतन इंटू हंड्रेड।
क्या कर रहे थे, दोनों तरफ इक्वल आ रहा था, यहाँ पे नहीं आएगा, यहाँ पे क्या होगा, विलेय का भार, ठीक है। याद कैसे रखना है आपको यहाँ पे कि भार आगे है तो भार क्या आएगा आपका, ऊपर आएगा, ठीक है। आयतन क्या है उसके बाद है तो आयतन क्या आ जाएगा आपका, नीचे आएगा। और ऊपर क्या आता है हमेशा विलेय ही आता है, नीचे क्या आता है आपका हमेशा क्या आता है, विलयन ही आता है। इतनी बात हुई क्लियर, ठीक है। अभी तक हमने क्या पढ़ा था, आयतन में पढ़ा था, फिर भार में पढ़ा, अब हमारे पास क्या हो जाएगा, आयतन और भार हो जाएगा, ठीक है। तो भार आगे है तो विलेय का भार, आयतन उसके बाद है तो आयतन क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। क्लियर हुई बात, आगे देखते हैं। और प्रतिशत निकालने के लिए इंटू हंड्रेड तो आपने करना ही करना है। आगे देखते हैं, ठीक है। विलयन की प्रतिशत सांद्रता, अभी हम क्या पढ़ रहे थे, भार और आयतन पढ़ रहे थे ना। अब हमने क्या देखा, विलयन की प्रतिशत सांद्रता। तो विलयन की प्रतिशत सांद्रता क्या हो जाएगी, विलेय के भागों की संख्या अपॉन विलयन के भागों की संख्या, इंटू में क्या आ जाएगा आपका, हंड्रेड आ जाएगा। क्लियर हुई बात। क्या था, भार आयतन में क्या था, ऊपर भार था, नीचे क्या था आपका, आयतन था। यहाँ पे क्या है, विलयन का प्रतिशत, प्रतिशत के लिए सौ, ठीक है। विलयन तो विलेय के भागों की संख्या और अपॉन में क्या आ जाएगा आपका, विलय विलयन के भागों की संख्या इंटू हंड्रेड। चलो क्लियर हुई। बाकी ये आपको ये फॉर्मूला आपके अभी मैं न्यूमेरिकल कराऊंगी ना तो उसमें काम आएंगे, तो मैं आपको पूछूंगी कि कौन से न्यूमेरिकल में कौन सा फॉर्मूला लग रहा है, ठीक है। तो इनको अच्छे से पढ़ लेना। आगे देखते हैं। अब अब मैंने आपको बताया था पीपीएम, तो पीपीएम की फुल फॉर्म क्या होती है, ये होती है पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है। मिलियन क्या है, मिलियन तो अब ऐसा हो रखा कि भाई मेरे इंस्टाग्राम में इतने मिलियन फॉलोअर हो गए हैं, मेरे यूट्यूब में इतने सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो मिलियन वही है आपका, ठीक है। तो मिलियन, एक मिलियन क्या होता है, कितने के बराबर होता है, दस लाख के बराबर होता है। तो मिलियन से आपको क्या याद रहेगा, दस लाख याद रहेगा, ठीक है। तो किसी विलयन के दस लाख, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि कोई बहुत अपने आप को बहुत ज्यादा मतलब बोलते नहीं कि मैं मैं ही हूँ भाई सब कुछ हूँ, तो अगर मैंने मैं कोई भी है, ठीक है, तो उसने बोला चल ठीक है ये बता दे कि आपके लाख में कितने जीरो होते हैं, वो बोलेगा, वो करेगा इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, याद होना चाहिए एक लाख में कितने जीरो होते हैं, पांच जीरो होते हैं। दस लाख में कितने जीरो हो जाएंगे, छह जीरो हो जाएंगे, ठीक है, याद रहेगा इससे। तो क्या आ जाएगा, किसी विलयन के दस लाख भागों में उपस्थित विलय, इसमें भी क्या हो रहा है कि दस लाख, अभी तक हमारे पास क्या था, हम सौ से कर रहे थे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्योंकि हमें क्या निकालना था, प्रतिशत निकालना था। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, दस लाख भागों में से निकाल रहे हैं, ठीक है। तो दस लाख भागों में उपस्थित विलेय के कुल भागों की संख्या उस विलयन की क्या कहलाती है, पीपीएम सांद्रता कहलाती है। क्लियर हुई बात। एक और बात देख लेते हैं कि किसी विलयन में दस लाख, पीपीएम एम मिलियन, मिलियन से क्या याद रहेगा आपको, 10 लाख। तो किसी विलयन, विलयन तो आ ही रहा है, तो किसी विलयन के 10 लाख भागों में उपस्थित विलेय के कुल भागों की संख्या ही क्या कहलाती है, आपकी पीपीएम सांद्रता कहलाती है। क्लियर हुई बात? फॉर्मूला देख लेते हैं। तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, सिंपल सी बात है, पीपीएम सांद्रता क्या निकाल रहे थे हम, विलेय के भागों की संख्या किसमें से, विलयन के भागों में से, और कितना हो रहा था हमारा, मिलियन है तो 10 लाख। इतना इजी है ये, बहुत ज्यादा, क्योंकि कंफ्यूज तो होने वाली बात ही नहीं है इसमें। एक बार आप अच्छे से पढ़ लो, आपको हमेशा याद रहेगा कि पीपीएम क्या होता है। पीपीएम पार्ट्स पर मिलियन, पर में क्या आता है, डिवाइड आता है, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, विलेय के भागों की संख्या और विलयन के भागों की संख्या इंटू टेन की पावर सिक्स। दूसरी चीज, हम क्या हो जाते हैं, कई कबार क्या हो जाते हैं, डेफिनेशन भूल जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपको फॉर्मूला लर्न है, या आप कई बार हम क्या करते हैं, हमने पढ़ा तो है लेकिन एग्जाम में याद ही नहीं आ रहा है, तो अब पीपीएम एम मिलियन होगा, पार्ट्स पर मिलियन, तो आपको क्या याद रहेगा, इसमें क्या आता है, विलयन आता है, विलेय आता है, विलयन हमेशा नीचे रहता है, विलेय ऊपर रहता है, तो विलेय के भागों की संख्या अपॉन विलयन के भागों की संख्या इंटू क्या हो जाएगा, टेन की पावर सिक्स। प्रतिशत निकालेंगे तो into ten, sorry into ten की पावर टू, या हम क्या बोल सकते हैं इंटू टेन, वन हंड्रेड। क्लियर हुई बात? आगे देखते हैं। आगे है हमारे पास ग्राम लीटर कंसंट्रेशन, ठीक है, इसको हिंदी में भी ग्राम लीटर ही बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है कि किसी विलयन में एकांक आयतन, लीटर है तो लीटर में क्या आएगा, आयतन। अगर हमारे पास यहाँ पे किलोग्राम होगा या ग्राम होगा तो क्या आएगा, द्रव्यमान, भार। यूनिट तो आपको पता ही होगी, अपने फिजिक्स का आपका जो फर्स्ट चैप्टर है वो यूनिट ही है, उसमें यूनिट इकाई के जैसे आपका कि दूरी का, दूरी का मात्रक क्या है, मात्रक, ठीक है, आई बात समझ में। तो आयतन का मात्रक क्या होता है, लीटर, और द्रव्यमान का क्या हो जाता है आपका, ग्राम या किलोग्राम। आई बात समझ में। में उपस्थित विलेय के द्रव्यमान को उस विलयन के ग्राम लीटर सांद्रता कहते हैं। देखो कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। क्या है कि एकांक आयतन, किसका एकांक आयतन है, विलयन का, ठीक है, और द्रव्यमान किसका है, विलेय का, ठीक है। तो क्या है कि किसी विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय के द्रव्यमान को उस विलयन की ग्राम लीटर सांद्रता कहते हैं। क्लियर हुई बात? देख लेते हैं एक बार कि ग्राम लीटर कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, विलेय का भार और क्या आ जाएगा आपका विलयन का आयतन, ठीक है। और अगर इसमें प्रतिशत होता तो क्या आ जाएगा, इंटू हंड्रेड, लेकिन इसमें नहीं है। तो आई बात समझ में क्या हो जाएगा, विलेय का भार, आई बात समझ में, भार क्या द्रव्यमान था ना, क्या कर रहे थे हम कि विलयन का आयतन और विलेय का भार क्या कहलाता है, ग्राम प्रति लीटर कहलाता है, या ग्राम आ, क्या आ जाए, ग्राम प्रति लीटर कंसंट्रेशन कहलाता है। अब विलेय का भार अपॉन विलयन का आयतन क्या हो जाएगा, क्या होगा आपका, ग्राम लीटर, ठीक है, या ग्राम प्रति लीटर। क्लियर हुई बात? आगे देखते हैं। अब हमारे पास में आता है मोलारिटी, या इसको क्या बोलते हैं हम, मोलरता। आई बात समझ में? बहुत से ज्यादा बच्चे किसमें कंफ्यूज होते हैं, मोललता और मोलरता, ल और र में कंफ्यूज होता है कि ललता में क्या था, ल में क्या था और र में क्या था, ठीक है। कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, इसमें आपका सारे कंफ्यूजन दूर हो जाएंगे। एक बार आपको वीडियो को अच्छे से देखना है, ध्यान यही रखना है, फोकस। कुछ बच्चे क्या करते हैं, यूट्यूब चलाते हैं और यूट्यूब के साथ साथ क्या करते हैं, स्प्लिट होती है ना स्क्रीन, तो उसमें या तो व्हाट्सएप चला लिया या इंस्टाग्राम चला लिया, कुछ ना कुछ करते रहते हैं। तो, तो बोलते हैं हमें तो समझ में ही नहीं आ रहा है। अरे बच्चों कैसे समझ में आएगा जब आपका फोकस ही नहीं होगा, ठीक है। तो क्या करना है आपको, बिल्कुल जब आप पढ़ोगे तो बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है ताकि आपको कुछ भी डाउट ना रहे। आगे देखते हैं, तो किसी विलयन में ल र में क्या आ जाएगा आपका, ये आयतन आएगा। याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है। बहुत ज्यादा भूल जाते हैं, मोलरता क्या होगा, मोलरता क्या होगा, बता दो यार, कोई तो बता दो, कोई तो बता दो। कौन बताएगा? साक्षी मैम बताएगी मोलरता और मोलरता, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, किसी विलयन में एकांक आयतन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या, ठीक है, क्या है, विलेय के मोलों की संख्या, किसमें, विलयन के एकांक आयतन में। र से याद रखोगे आप आयतन, ठीक है, कि लीटर से आप याद रखोगे मोलारिटी, ठीक है, मोलरता, ल, र आ रहा है तो र से आपने याद रखना है कि र में क्या था, आयतन था। कि किसी विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या क्या कहलाती है, उस विलयन की मोलरता कहलाती है। और ल में क्या आ जाएगा, मोललता, मोललता में क्या आ जाएगा, केवल यहाँ पे एकांक भार या एकांक द्रव्यमान आ जाएगा, और बाकी विलेय के मोलों की संख्या। क्लियर हुई बात? आगे देख लेते हैं, फॉर्मूला देख लेते हैं इसका। इसका फॉर्मूला क्या होता है, मोलरता, विलेय के मोलों की संख्या और अपॉन में विलयन का आयतन। क्लियर हुई बात? मोलरता को हम कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है, कि विलेय के मोलों की संख्या, मोललता में भी यही आएगा, विलेय के मोलों की संख्या, लेकिन उसमें क्या हो जाएगा, विलयन का भार या आयतन हो जाएगा। क्लियर हुई, सॉरी भार या द्रव्यमान हो जाएगा, वो किसमें आ जाएगा, केजी में आ जाएगा। मोलरता किसी भी विलयन में, विलयन सॉरी किसी विलयन के एकांक आयतन में मोलों की संख्या ही क्या कहलाती है, आपकी मोलरता कहलाती है। आई बात समझ में? आगे देखते हैं मोलालिटी, इसको हम स्मॉल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या है, मोललता, ल ल आ रहा है, ठीक है, तो ल ल क्या हो जाएगा आपका, द्रव्यमान, ठीक है, ल से ल, लल्ला मत पढ़ लेना, ठीक है, तो याद रखना र में क्या था, आयतन, मोलरता आयतन, कि किसी विलयन के एकांक आयतन में मोलों की संख्या क्या थी, मोलरता थी। और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, किसी विलयन के एकांक क्या है, भार, ठीक है, एकांक भार में मोलों की संख्या आपकी क्या कहलाती है, मोल मोललता कहलाती है। क्लियर हुई बात? इसमें बच्चे कंफ्यूज कहाँ पे होते हैं कि भार, मोलरता में भार था या आयतन था, या मोलरता में आयतन था या भार था, कंफ्यूज होते हैं। बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, अच्छे से याद रखना है आपको कि जो मोलरता है उसमें आयतन आता है और मोललता उसमें क्या आता है, आपका भार आता है। क्लियर हुई बात? इसका फॉर्मूला देख लेते हैं, फॉर्मूला सेम होएगा, क्या हो जाएगा, मोललता विलेय की मोलों की संख्या, वहां पे भी यही था विलेय के मोलों की संख्या, अब यहाँ पे विलयन का भार, ठीक है, वहां पे क्या था हमारे पास मोलरता में विलयन का आयतन, वो किसमें था, लीटर में। यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारे पास विलयन का भार, किसमें हो जाएगा, किलोग्राम में। क्लियर हुई बात? आगे देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आप जाता है आपके पास में नॉर्मलता, अब आपने मोलरता मोलरता पढ़ लिया, अब हम देखते हैं नॉर्मलता क्या होता है। क्या होता है कि किसी विलयन के एकांक आयतन, आयतन किसमें था, मोलरता, ठीक है। मैं बार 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 इसीलिए याद दिला रही हूँ आपको ताकि आपको याद रहे, दिमाग में बैठ जाए वो बात कि मोलरता और मोलरता में डिफरेंस क्या होता है। या मोलरता की पहचान ही र से होती है, र मतलब आयतन, इतना याद रख लो आपको याद हो जाएगा। किसी विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय के ग्राम, यहाँ पे क्या है, वहां पे क्या थी, मोलों की संख्या, यहाँ पे क्या है, ग्राम तुल्यांकी भार, क्या है, ग्राम तुल्यांकी भार की संख्या उस विलयन की क्या कहलाती है, नॉर्मलता कहलाती है। आई बात समझ में कि किसी विलयन के एकांक आयतन में क्या है, उपस्थित विलेय के ग्राम तुल्यांकी भार की जो संख्या होगी वो क्या कहलाएगी, नॉर्मलता कहलाएगी। आई बात समझ में? फॉर्मूला फॉर्मूला देख लेते हैं इसकी। नॉर्मलता इक्वल टू क्या हो जाएगा, वहां पे क्या रहा था, विलेय के क्या थी, मोलों की संख्या थी, नीचे में क्या था, केवल हमारा आयतन और भार चेंज हो रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, विलेय के ग्राम तुल्यांकी भार की संख्या क्या है, विलेय के ग्राम भार तुल्य, सॉरी विलेय के ग्राम तुल्यांकी भार की संख्या। यहाँ पे क्या आ जाएगा, विलयन का आयतन, विलयन का आयतन किसमें था, मोलरता के, मोलरता में क्या था, मोलों की संख्या, अब विलेय के मोलों की संख्या अपॉन क्या था आपका, विलयन का आयतन। इसमें क्या है, नॉर्मलता, क्या है नॉर्मलता में, विलेय का ग्राम तुल्यांकी भार अपॉन में विलयन का आयतन। क्लियर हुई बात? अगर आपको फॉर्मूला भी याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, डेफिनेशन, डेफिनेशन याद ही नहीं करनी, फिर, फिर क्या हो जाएगा, आप कोशिश करो कि किसी भी डेफिनेशन को फॉर्मूला से बनाओ तो वो माइंड में ही रहता है, याद रहता है, बस एक बार क्विक रिवीजन हो जाए तो तब दिक्कत नहीं होती। आई बात समझ में? देख लेते हैं फॉर्मलता है, ठीक है। अब आप बोलोगे क्या चल रहा है, नॉर्मलता फॉर्मलता, तो नॉर्मलता में क्या था, ग्राम तुल्यांकी भार अपॉन विलयन का आयतन। क्लियर हुई बात? कि ऐसे विलेय क्या है, अब याद रखना विलायक कहाँ कहीं भी यूज नहीं हो रहा है विलायक का, ठीक है, हर जगह पे हम क्या यूज कर रहे हैं, विलेय यूज कर रहे हैं। तो ऐसे विलेय पदार्थ जो विलयन में आयनित हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, जो विलयन में आयनित हो जाते हैं। जैसे हमारा हम ले लेते हैं हाइड्रोजन, सॉरी जल ले लेते हैं, तो आपका जो जल होता है क्या होता है, फॉर्मूला एच टू ओ, ठीक है। अगर हम इसको आ, उसमें डिवाइड करें तो ये क्या हो जाता है आपका H, और यहाँ पे क्या आ जाता है OH। और अगर ये, ये क्या है जो आपका, आपको पता होगा ना, हाइड्रोजन क्या होते हैं, अम्ल होते हैं। अम्ल क्यों होते हैं, क्योंकि ये H प्लस आयन देते हैं, ठीक है। और जो OH होगा ये क्या होगा, क्षार होगा। क्षार क्यों होगा, क्षार क्यों होगा, क्योंकि क्या कर रहा है ये OH माइनस आयन दे रहे हैं। तो ये क्या हो जाएगा आपका अम्ल और क्षार, अम्ल और क्षार मिलकर क्या बनाते हैं, ये क्या हो जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं, ठीक है। जैसे आपका हम ले लेते हैं एक अम्ल ले लेते हैं, NaCl हो गया, और आपको यहाँ पे क्या करना है, NaCl और क्षार हो जाएगा, मतलब अम्ल और क्षार, तो वो क्या हो जाएगा, उदासीन हो जाएगा। इतनी बात हुई, क्लियर हुई। तो आयनित का मतलब क्या है, तो H प्लस आयन देंगे, OH माइनस देंगे, ठीक है। उसकी सांद्रता को मोलरता के स्थान पर ही फॉर्मलता द्वारा हम क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। किसमें, किसमें, मोलरता आयतन में, याद है ना, विलेय के मोलों की संख्या अपॉन में क्या था, विलयन का आयतन। तो हम मोलरता के स्थान में फॉर्मलता का यूज कब करेंगे, जब हमारे जो अणु है या जो जलीय विलयन, जो हमारा विलेय है वो क्या हो रहा है, जलीय विलयन में आयनित हो रहा है। आई बात समझ में? तो किसी दूसरी डेफिनेशन क्या हो जाएगी कि किसी आयनिक पदार्थ के विलयन के एकांक आयतन में उपस्थित विलेय के ग्राम सूत्र की भार की संख्या ही क्या कहलाती है, आपकी फॉर्मलता कहलाती है। क्लियर हुई बात? फॉर्मलता से क्या याद रखना है कि जो विलेय है वो विलयन में आयनित हो जाता है, इतना याद रख लो, बाकी फॉर्मूला तो आपको याद रहता ही है, ठीक है, मतलब करना ही है आपने तो, ठीक है। फॉर्मलता किससे डिनोट करते हैं, एफ से डिनोट करते हैं। क्या हो जाएगा, विलेय के ग्राम सूत्र भार की संख्या, क्या बोला मैंने, विलेय के ग्राम सूत्र भार की संख्या अपॉन में विलयन का आयतन, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एम क्या था हमारा, मोल, मोलरता था, सॉरी, ठीक है, तो एम क्या था, मोलरता, तो क्या हो जाएगा, डब्ल्यू, डब्ल्यू क्या है, भार है, और हजार, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका एम क्या था, मोलरता, और वी आयतन। ये इसका फॉर्मूला है। ये फॉर्मूला मैं न्यूमेरिकल में पूछूँगी आपको, आपको याद रखना है। फॉर्मलता, नॉर्मलता, मोलरता, मोलरता, जितना भी मैंने आपको बताया है आपके सबको, आपको सबके फॉर्मूले क्या होने चाहिए, याद होने चाहिए। आगे देख लेते हैं, मात्रा क्या हो जाएगा, ग्राम सूत्र भार, क्या हो जाएगा, ग्राम सूत्र भार, और यहाँ पे वी है ना डिवाइड में, तो यहाँ पे प्रति लीटर, या अगर हम इसको दूसरे तरीके से किस तरीके से लिख सकते हैं, ग्राम सूत्र भार, अगर आप मल्टीप्लाई करना है तो लीटर क्या आ जाएगा, लीटर आ जाएगा, लेकिन यहाँ पे माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में? जैसे हमारे पास, हम इस तरीके से समझ लीजिए कि अगर हमारे पास x, ठीक है, वन अपॉन एक्स है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, x की पावर माइनस वन। क्लियर हुई बात कि अगर ये डिवाइड से ऊपर जाता है तो इसकी पावर जो है वो माइनस में आ जाती है, ठीक है। या आप अगर आप यहाँ पे वन अपॉन एक्स की पावर थ्री लिख लो, इसको हम क्यूब भी बोलेंगे, ठीक है, x की power three cube, one upon x cube, तो इसको हम क्या लिखेंगे, x की पावर माइनस थ्री।
क्लियर हुई बात? तो इसी तरीके से हमारे यहाँ पे ये पॉइंट लग जाएगा। ये पॉइंट किसका है, इंटू का है, तो ये क्या हो जाएगा, लीटर की पावर माइनस वन। आगे देखते हैं। अच्छा, तो फॉर्मलता आई बात समझ में, नॉर्मलता आई। नॉर्मलता में क्या होता है आपके पास में, फॉर्मलता क्या होता है, क्या मोलरता की जगह के अगर हमारा विलय आयनित हो जाता है किसमें, विलयन में, तो वो क्या कहलाता है, फॉर्मलता। मोलरता, मोलरता क्या आता है, आयतन आता है। मोललता, ल ल आ रहा है भार। याद आई बात समझ में, इतनी बात आई समझ में? तो एक बार आपको क्या करना है, पहले आपको अच्छे से नोट्स बनाने हैं, उसके बाद आपने अच्छे से रिवाइज कर लेना है, एक बार देख लेना है, ठीक है। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो आज के लिए हम इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ।